द्यान दिजीगा, कुस्चन है, एक इसी काम का चारवटा पांच भाग बीस दिनों में करता है, फिर बी को काम पर बुलाता है, और वो मिलकर से इस काम को तीन दीन में खत्म करते हैं, तो बी अकेला उस काम को कितना दिन में करें? अच्छा गौर की, ए जो है, किसी काम का काई भाग, चारवटे पांच भाग, काई दिन में करता है, तो उपर वाले से भाग देते हैं, नीचे वाले से, चार पचे बीस, तब पच्चा, यानि काई दिन हो गया, बी के लिए क्या है, फिर बी को काम पर बुलाता है, पहले ए अब कुन आ गया, बी आ गया, और वे मिलका सेस काम को, अब सेस काम कितना बचा, टोटल काम पांच गो था, ए ने चार काम कर दिया, तब सेस कितना काम बचा, पांच काम में से चार गो तो ए कहले हैं, तब बी के लिए अब कतना बचा, सेस काम दुनों मिलकर जो कर गया, ए तो पूछा किसके बारे में बी कितने दिनों में समाप्त करेगा अब आपको पता है कि कुल काम निकालने के लिए हमेशा इस दोनों का क्या करते हैं लगों 75 होगा और एक दिन का जो काम होता उसको हम लोग उसका छमता करते हैं तो 25 दिन में 75 काम ते एक दिन में काय काम तीन काम 15 दिन में 75 काम ते एक दिन का काम कितना होगा पांच चुकि एक दिन का काम ही छमता होता है तो बी का निकालना है तो फर्मूला होता है कुल काम कुल काम कितना है 75 अब बटा में उसका छमता कुल काम बटे छमता समय जब निकालना हो तो फर्मूला होता है कुल काम बटे उसी का चमता जिसका निकालना है तो कुल काम है पच्छत तर अब बी का पुछरा है चमता बी का चमता कितना होगा यहां से निकालना पड़ेगा अच्छा तुम्ही बताओ दोनों मिल के कितना है पांच है और निकालना किसका है एका तो दोनों में से अगर एका हटा ले तो किसका बच जाएगा बी का दोनों का चमता है पांच एका चमता है तीन तो इसका कितना चमता जाएगा तो 75 बटे 2 यानि कितना हो जगा 37 पुर्णांग 1 बटे 2 दीन आंसर होगा कि न होगा समझ में आया तो आप लोग ऐसे इसको बना सकते हैं